आज हमने माने सिविल जज सिने डिविजन रवी कुमार दिवाकर की कोट में इक और ने वाद फाइल किया ये मुकदमा जो था इसमें तीन प्रमुख मांग की गई एक तो ततकाल प्रभाव से ग्यानवापी परिसर में मुस्लिन पक्ष का परवेश परतिबंधित किया जाए दूसरा ग्यानवापी परिसर को हिंदू पक्ष को दिया जाए संपूर परिसर तीसरा सबसे महत्पूर मांग जो उसमें की थी वो ये की आदी विश्यू से स्वंभू जोती लिंग जो अब सभी के सामने प्रगट हो चुके हैं उनकी ततकाल पूजा अर्चना प्रारहम करवाई जाए इसके लिए हमने अलग से भी एक अप्लिकेशन मेंसन की थी माने नियायले ने हमारे वाद को स्विकार करते हुए यानि केस को एड्मिट कर लिया विपक्षियों को नोटिस और उस अप्लिकेशन पे जिसमें में विशेश मांग की थी कि पूजा अर्चना का अधिकार दिया जाए तकाल में उस पे कल दिनाख 25 को सुनवाई के लिए लगा दिया गया है ये किसके तरब से याचिका दायर की है? विश्वेदिक सुनातन संग की अंतराष्टे महामंतरी श्रीमती किरन सिंग जो साथ में ही हैं इनके द्वारा आदी विश्वेशर स्वेंबु जोती लिंक की तरफ से फाइल हुई है जी कल उस महत्पुर्ण बिंदू पे सुनवाई कल के लिए निदार गी मैं आज आपने एक याची का दायर की उसे एक्सेप्ट कर लिया गया है या उमीद लेकर के याची का दायर की थी क्या सोच थी इसके पीछे ग्यान वापी परिशर को ले करके हमने आज का दायर किया जो हमने यह दायर किया कि जो है ग्यान वापी परिशर पहला बिंदू है कि मुसल्मानों से वर्जित किया जाए उस पे और दूसरा कि हमें पूजा पाठ करने का अधिकार मिले हिंदू को और तीसरा जो ग्यान वाप परिशर पूरा परिशर है वो हम हिंदूों को सोपा जाए